नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको आम की कलम बांधना सिखाने जा रहा हूं आम में कलम बनाने के तकनिक कलम बांधना वह क्रिया है जिसमें दो एक ही जाती के पोधे के कटे भाग इस प्रकार बांधे जाते हैं कि दोनों एक दूसरे से जुड़ जाए और नए पोधे के रूप में बढ़ने लगए आम में कलम बांधने के अनेको तरीके हैं पर सबसे प्रसिद और अपनाया जाने वाला तरीका है फन्नी कलम बांधना जिसे हम पेच ग्राफ्टिंग और पेप ग्राफ्टिंग भी करते हैं इस तकनिक को अपनाने से पहले हम बीजू आम का रूट स्टॉक यानि मूलू रूथ तयार करते हैं इसमें पहले वर्ष घुठली यानि की बीज की वुवाई नरसरी में कर देते हैं बीज के अंकुर होने के बाद 20 से 30 सेंटिमेटर की दूरी में बेड बनाकर लगा देते हैं बेड की चोड़ाई तीन फिट और लंबाई अपनी सुईदा के अनुसार रखनी चाहिए कलम बादने के लिए वर्ष टिक को तयार करने के लिए हम आम के मदर प्लांट से नई निकली साखाव में से सबसे स्वस्त साखा का चैन करते हैं साखा की अग्रव भाग से पत्तियों को सिकेटीयर की मदद से काट ले और उसे एक सप्ता के लिए पेड में लगा छोड़ देते हैं एक सप्ता के बाद पत्ति का निचला भाग जड़ जाता है और अग्रव भाग से बर्ष उटने लग लेए इस अवस्ता में बर्ष लिक से 10 से 12 सेंटीमेटर लंबाय में काट लिए यह बर्ष लिक कलम बांदने के लिए रुट स्टोक को सिकेटीयर की मदद से जमीन से पंदरा से अठारा सेंटी मिटर पिंसाई पर काटने के बाद कने के मंध्य भागने जार से पांच से में बेरा कर्टने राफ्टिंग नाइक की मरत से लगागने इतनी ही लंबाई का बड़ स्टिक के निकले भागने विया का छुटे इस छिले हुए बड़ स्टिक को रूट स्टोक के कटे हुए भाग में लगा देते हैं लगाने के बाद इसे अच्छी तरह दबा देते हैं ताकि पोदे का बड़ स्टिक और रूट स्टॉक का केवियम अच्छी तरह से संपर्ग में आ जाए इस जोड को अच्छी तरह बांधने के लिए पोलिथिन की पट्टी का इस्तमाल करते हैं जिसकी जोडाई दो सेंटिमेटर और लंबाई तकरीबन 25-30 सेंटिमेटर होनी चाहिए इस पोलिथिन को हाथ की मदद से जोड के आजपास बांध लेना है इस जोड को जूलने में गेड़ से दो महिना लगता है इस जोड से तयार की हुई पोलज कलमी पोलज कहला दो हो यहां कलम बांधने की फख्रिया पूर्ण होती है कलम तयार करने में ध्यान देने योगजे बातो बर्ड स्टिक और रूट स्टोग की मोटाई एक समान होनी चाहिए प्लाट्टिक से इसे सही तरीके से बानगना चाहिए मतलब की गिलाया किला नहीं छोड़ी इस प्रक्रिया के लिए जिलाय से अगस्त मरे समय सबसे अच्छा माना जाता रहते इस आप्टिंग में ज्योग में आने वाले ओजार जैसे कि सिकेटियर और नाइक्स आप और टेस्ट को दिने करें यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट करके जरूर से हमें बताईएगा यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद